आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं वीडियो बना रहा था कि vikas dubey को ARREST कैसे किया गया और अब मुझे खबर यह मिल रही है कि vikas dubey का ENCOUNTER हो गया। ठीक है, ये मैंने आपसे बोला था कि vikas dubey का ENCOUNTER हो जाएगा, बहुत मुश्किल है, ठीक है, इसका बचना, लेकिन हम जानेंगे ENCOUNTER कैसे हुआ, साथ ही साथ दोनों पक्ष को देखेंगे कि क्यों ENCOUNTER होना चाहिए था और क्यों नहीं होना चाहिए था। कानून हमारा यह कहता है कि ENCOUNTER जो है वाजिब वजह पे करो तो ठीक है। देखिए, ENCOUNTER जो है डेफिनेटली ऐसे कुख्यात अपराधी से किसी की कोई सहानुभूति नहीं है, ये आतंकवादी से कम तो है नहीं। आठ पुलिस वालों को, आठ पुलिस वाले वीर गति प्राप्त हुए, वीर गति को प्राप्त हुए। सात दिन से ये मैन हंट चल रही है और इसने नाक में दम करके रख दिया है, ठीक है, और साठ से ज्यादा इसके ऊपर मुकदमे चल रहे हैं, पांच लाख के ऊपर का इनाम है इसके ऊपर, तो ये आतंकवादी से तो कम है नहीं, ठीक है ना, कोई सहानुभूति नहीं है। लेकिन यहां पे दोस्तों इसमें एक बात आती है, देखिए, अगर वाकई में ऐसा हुआ है जैसा पुलिस बता रही है तो तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो मारना ही चाहिए इसे। लेकिन अगर नहीं हुआ है तब पूछताछ करनी चाहिए, तो उसका एक रीजन है। कैसे? जो एक्सपर्ट्स की अगर हम माने, एक्सपर्ट्स क्या बोल रहे हैं इस पे और जो कुछ पुलिस अफसर का क्या बोलना है जो रिटायर हो चुके हैं, वो बताते हैं कि यहां पे vikas dubey से अगर पूछताछ की जाती तो बहुत बड़े-बड़े लोगों का नाम सामने आता। ठीक है, vikas dubey, vikas dubey बना कैसे, मैं आपको थोड़ा सा एक बैक स्टोरी बताना चाहता हूं। वैसे मैंने बताई है लेकिन थोड़ा सा मैं और आपको बताता हूं। वसूली का धंधा करता था ये, जमीन हथियाई इसने। vikas dubey vikas dubey इसलिए बना क्योंकि इसको पुलिस की बैकिंग डेफिनेटली रही होगी। ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि चौबेपुर में खाली एक थाने की वजह से इसने अपना इतना बड़ा एम्पायर खड़ा कर लिया, दबंग हो गया। कुछ पुलिस वाले भी सस्पेंड हुए इसी के कारण। अभी आपने देखा सात दिन का जो मैन हंट था, यहां तक के एसटीएफ के भी एक बड़े आला अधिकारी को सस्पेंड कर दिया गया, पुलिस वाले भी सस्पेंड हुए। पॉलिटिकल बैकिंग रही होगी, डेफिनेटली पॉलिटिकल बैकिंग थी ही यहां पे, है ना, तभी तो इतना बड़ा दबंग बना। एक क्रिमिनल केस अगर आपके ऊपर हो जाए या दो क्रिमिनल केस अगर हो जाए तो आपकी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, आपकी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, कोर्ट कचहरी के चक्कर आपको सजा मिलेगी। इसके ऊपर साठ से ज्यादा क्रिमिनल केसेस थे। दो हज़ार एक में जब इसने विधायक को थाने में घुस के गोली मारी थी, तीस पुलिस वाले गवाह थे। तीस पुलिस वालों ने, जिसमें चार सब इंस्पेक्टर थे, अपनी आंखों से देखा था, किसी ने इसके खिलाफ गवाही नहीं दी, ये छूट गया। यहां तक कि जो ड्राइवर था, जो बीजेपी विधायक जो संतोष थे, उनके जो ड्राइवर थे, उन तक ने इसके खिलाफ गवाही नहीं दी। आप समझ रहे हैं? तो ऐसा दबदबा था इसका। अगर इससे पूछताछ की जाती तो डेफिनेटली बहुत बड़े-बड़े नाम सामने आते और उन लोगों को हम पकड़ सकते थे जो ऐसे गुंडों को इतना बड़ा बनाते हैं और उनको जेल में डाल सकते थे। लेकिन अब इसका ENCOUNTER हो गया और उसके सहयोगियों का भी ENCOUNTER हो गया, ठीक है। डेफिनेटली कहीं ना कहीं मैं भी चाह रहा था, हर कोई चाह रहा था जब इसने ये काम किया कि ये इसको बिल्कुल बचना नहीं चाहिए, छोड़ देना चाहिए। लेकिन ये सजा अगर कानून के तहत मिलती तो ठीक रहता, क्योंकि लॉ जो है वो हमारे यही कहता है। हाँ, अगर वाकई में इसने ऐसा किया है, ये पुलिस की बंदूक छीन के भाग रहा था, तो बहुत अच्छी बात है, तब तो इसको मार ही देना चाहिए था। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तब यहां पे इससे पूछताछ करनी चाहिए थी, इसको सजा तो होती, क्या पता फांसी की ही सजा हो जाती, प्लस बहुत बड़े बड़े नाम सामने आ जाते। तो आज हम बात करेंगे vikas dubey के ENCOUNTER की और ARREST की भी बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिद्धांत को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप अवेल करिए। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। कहानी देखते हैं क्या है। देखिए, मैं इस कहानी को, मैं इस पूरी जो ये घटना हुई है बहुत ही क्लोजली इसको वॉच कर रहा हूं, ठीक है। मेरी नजर है, पैनी नजर है मेरी। सात दिन में जो हुआ है, एक एक दिन का ब्यौरा मैं आपको दे सकता हूं, लेकिन फिलहाल मैं अभी इसमें इतना नहीं दूंगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ बताता हूं। सात दिन पहले सब कुछ फ्राइडे को शुरू हुआ, ठीक है। तीन जुलाई को इसने आठ पुलिस वालों के ऊपर हमला किया और बहुत खतरनाक इसका प्लान था। आपका प्लान बताता हूं मैं, आपके होश उड़ जाएंगे। पता है क्या करने वाला था? देवेंद्र मिश्र जो डीएसपी थे, vikas dubey की उससे बनती नहीं थी, उनसे बनती नहीं थी। और कई बार देवेंद्र मिश्र ने vikas dubey को बोला था कि तुमको मैं देख लूंगा। पता चल गया vikas dubey को कि ये लोग मुझे पकड़ने आ रहे हैं, सब कुछ पता था। इसने बकायदा पेट्रोल डीजल मंगा लिया, ठीक है, मतलब सब कुछ जलाने की तैयारी थी। You will be surprised to know 400 से 500 राउंड फायरिंग हुई है। आप विश्वास करेंगे? खुद देवेंद्र मिश्र को चार गोलियां मारी हैं सर के पास, पैर जो है वो कुल्हाड़ी से काट दिया गया। जो आठ पुलिस वाली मारे, मारे गए, सबूत मिटाने के लिए सब जलाने की तैयारी थी, सब कुछ जला देता ये। लेकिन एक पुलिस वाले ने बैकअप टीम को फोन कर दिया, जिसकी वजह से इसको भागना पड़ा। अगले दिन हम देखते हैं कि पुलिस वालों ने इसके दो सहयोगियों को ढेर किया, न्यूट्रलाइज किया। तीसरे दिन से दोस्तों ARREST शुरू होता है। एक के बाद एक पुलिस जो है वो दबिश डालती है। पचास से ज्यादा टीम जो है वो vikas dubey के पीछे लगी थी। आपको पता ही है, पुलिस की पचास से ज्यादा टीम एसटीएफ विकास के vikas dubey के पीछे लगी थी, ठीक है। सारे बॉर्डर्स को सील कर दिया गया था, उसके बावजूद vikas dubey पकड़ा नहीं गया। यह बहुत बड़ी बात है। पुलिस वालों ने, पुलिस डिपार्टमेंट ने कुछ पुलिस वालों को भी सस्पेंड किया। आप समझ रहे हैं, एसटीएफ के भी आला अधिकारी को सस्पेंड किया, एक लेटर लीक हो गया था, ठीक है। तीसरे दिन से ARREST शुरू होती है, पुलिस दबिश डालना शुरू करती है।
vikas dubey पे इनाम जो है वो पचास हजार से बढ़ाकर पांच लाख कर दिया गया। जो भी vikas dubey को पकड़ के लाएगा उसको हम पांच लाख देंगे। और vikas dubey का कोई अता ही पता नहीं, जमीन खा गई कि आसमान निकल गया, कहां गया पता ही नहीं। बल्कि पुलिस ने यह बताया था कि सारे बॉर्डर्स पुलिस ने सील कर दिए थे और एमपी बॉर्डर, और डर था कि नेपाल कहीं ना भाग जाए, यहां पे बहुत चौकसी थी। तीन स्टेट गया। पहले vikas dubey जो है ये यूपी से भागा, सबसे पहले यहां से भागा, ये गया गुड़गांव और गुड़गांव से गया ये फरीदाबाद। ठीक है, अभी दो दिन पहले फरीदाबाद के एक होटल में था, सीसीटीवी फुटेज से सामने आया, पुलिस वहां पे जब दबिश डालने गई वहां से फरार हो गया। यानी कि कहीं ना कहीं लीक है, कहीं ना कहीं तो इंफॉर्मेशन पता चली रही है ना। ठीक है, और यूपी पुलिस का भी थोड़ा एम्बेरसमेंट है क्योंकि मिला ये एमपी में, ये उज्जैन के महाकाल मंदिर में मिला, जय हो शिव शंभू, वहां पे मिला, हर साल जाता था, हर साल vikas dubey. पुलिस का भी ये मानना था कि हमको शक है, देखिए महाकाल मंदिर में इसलिए क्योंकि सावन चल रहा है और हर साल सावन में यह महाकाल मंदिर जाता था। ठीक है, उज्जैन में ज्योतिर्लिंग है ना, उज्जैन में जाता था ये। प्लस शहडोल में इसका ससुराल है, तो एमपी में तो बहुत अच्छे से चौकसी करनी चाहिए थी, ठीक है, बॉर्डर्स पे। लेकिन उसके बावजूद vikas dubey जो है वो भागने में कामयाब हो गया। अब कुछ लोगों का ये, ये कहना है कि जब पुलिस फरीदाबाद होटल में दबिश मारने पहुंची, दबिश डालने पहुंची, तो vikas dubey चार किलोमीटर साइकिल से भागा खेतों के रास्ते। कुछ का यह मानना है फर्जी आईडी, आईडी तो थी ही vikas dubey के पास, कुछ का यह मानना है कि रोड के रास्ते गया ये, लेकिन जो भी हो ये एमपी तक पहुंच गया सात दिनों में, और इसको कोई गम नहीं था, आराम से घूम रहा था इधर से उधर। ठीक है, हुआ क्या दोस्तों, पकड़ा कैसे गया ये, चलिए मैं आपको वो बताता हूं। vikas dubey क्या था, कल की बात है, सुबह सात बज के पचास मिनट पे महाकाल मंदिर पे आया ये, है ना, उज्जैन के महाकाल मंदिर पे आया। फूल वाले के पास गया, इसके पास एक बैग था, फूल वाले के पास गया, फूल वाले से इसने बोला कि बैग कहां रखूं, तो फूल वाले ने बोला कि जहां आपने चप्पल उतारी है वहीं पे रख दीजिए या मेरे पास रख दीजिए। लेकिन फूल वाले को थोड़ा शक हो गया था कि इसको मैंने कहीं देखा है, है ना, इस इंसान को कहीं ना कहीं तो मैंने देखा है। और फूल वाले को तब पता चला कि अरे ये तो वही टीवी वाला है जो मार के भागा है। तब इसने गार्ड को बताया, वहां पे वहां के गार्ड को बताया, लखन यादव को, जो प्राइवेट गार्ड है, वहां पे बताया। गार्ड ने पुलिस को इन्फॉर्म किया, पुलिस थाने के अंदर भी पुलिस रहती है जो वहां की सुपरवाइज कर रही थी, उन्होंने बाकायदा फिर इसके ऊपर नजर रखनी शुरू की। ठीक है, एक्चुअली क्या है कि ये आरती होती है सुबह सुबह, महा जो अभी कोविड फैला है तो अभी जो है मंदिरों में भीड़ भाड़ नहीं हो रही है, लेकिन महाकाल मंदिर में सुबह आरती होनी थी। ठीक है, अब ये आरती इसलिए भी बहुत अहम थी कि ये महामारी खत्म हो जाए उसके लिए आरती होनी थी। तो vikas dubey सुबह सुबह वहां पहुंच गया। अब दो होते हैं, दो टिकट होते हैं, ठीक है, एक तो नॉर्मल है ना, एक तो नॉर्मल लाइन में लग के आप दर्शन करिए, और एक आपको टिकट लेना पड़ता है जो वीआईपी, जो वीआईपी एंट्री होती है वो ढाई सौ रुपए का टिकट पड़ता है। तो vikas dubey ने वीआईपी एंट्री से ढाई सौ रुपए का टिकट लिया मंदिर के दर्शन के लिए, और उसके बाद पीछे के रास्ते से गया, पीछे के दरवाजे से गया। सुपरवाइजर यहां पुलिस जो है मीनवाइल क्या कर रही थी, इसके ऊपर निगरानी लग, रख रही थी। जब पता चला कि ये vikas dubey हो सकता है, तो यहां पे जो सुपरवाइजर उसने गूगल पे सर्च किया, लेकिन तब पता चला कि ये vikas dubey जो फोटो में vikas dubey है वो अलग है, ये वाला vikas dubey थोड़ा अलग लग रहा है। फोटो वाला vikas dubey थोड़ा हेल्दी है, पेट निकला हुआ है, लेकिन vikas dubey के चेहरे पे चोट का निशान था। वहां से ये पकड़ा गया। तो जैसे ही बाहर आया पुलिस ने धर दबोचा। अब जैसे पुलिस ने धर दबोचा तो vikas dubey तब भी कह रहा है कि मैं vikas dubey नहीं हूं, ठीक है। बताया कि तुम कौन हो, बोला कि मेरा नाम शुभम है। vikas dubey ने बोला कि मैं शुभम हूं। तो vikas dubey से बोला आईडी दिखाओ। तो vikas dubey ने जब आईडी दिखाई, आईडी नवीन पाल के नाम से थी। तो इससे पूछा कि ये नवीन पाल कौन है, तुम अपना नाम शुभम बता रहे हो, तुम्हारी आईडी पे नवीन पाल लिखा है। तो vikas dubey ने बोला शुभम मेरा निक नेम है, प्यार से लोग मुझे शुभम बुलाते हैं। लेकिन फिर पुलिस ने माना नहीं और चारों तरफ से vikas dubey को घेर लिया, धर दबोचा। तब vikas dubey चिल्ला चिल्ला के कहने लगा मैं vikas dubey हूं कानपुर वाला, चिल्ला चिल्ला के कहने लगा। और उसके बाद इसको अरेस्ट किया गया। और जब इसको पुलिस ले जा रही थी ना, इसको कोई डर नहीं था, आराम से ऐसे चलते हुए जा रहा था, ठीक है। अरेस्ट किया गया, फिर पूछताछ की गई। एसटीएफ तीन बजे, शाम के तीन बजे तक एसटीएफ भी पहुंच गई। एमपी पुलिस ने एसटीएफ को सौंप दिया। उसके बाद दोस्तों जब ये खबर आई तो पुलिस ने फिर होम मिनिस्टर, जो एमपी के होम मिनिस्टर है, उनको इन्फॉर्म किया और होम मिनिस्टर ने फिर शिवराज सिंह चौहान को इन्फॉर्म किया और शिवराज सिंह चौहान जो चीफ मिनिस्टर समय एमपी के, उन्होंने फिर योगी आदित्यनाथ को बताया, बधाई दी। ऐसे vikas dubey जो है वो पकड़ा गया। सात दिन से लगातार vikas dubey के ये लगातार जो है सात दिन तक, ये सात दिन का मैन हंट था, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया कि पहले दिन क्या था, पहले दिन vikas dubey ने यहां पे हमला किया, फिर भागा vikas dubey. दूसरे दिन vikas dubey के घर तोड़ दिए। तीसरे दिन अरेस्ट शुरू होता है। पांचवें दिन तक आते आते vikas dubey के सहयोगियों का ENCOUNTER किया जाता है। इसमें अमर दुबे जो vikas dubey का राइट हैंड था, जो vikas dubey की सिक्योरिटी देखता था, शूटर था, उसको मारा जाता, उसके ऊपर भी इनाम था पच्चीस हजार का। उसके बाद अभी कल इटावा, परसों इटावा में ENCOUNTER हुआ, फरीदाबाद में ENCOUNTER हुआ, vikas dubey के पांच सहयोगियों को मार दिया गया। यही तो डर था ना, vikas dubey यही कह रहा था। यही यहां पे सवाल उठ रहा है कि क्या ये सरेंडर तो नहीं है? सरेंडर दोस्तों इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है। चलिए इस पे भी मैं दोनों पक्ष को डिस्कस कर लेता हूं, कैसे इसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है। एक तो vikas dubey को डर था कि मेरे पांच सहयोगी मारे जा चुके हैं, मुझे भी मार दिया जाएगा, कभी ना कभी मुझे मार, मार दिया जाएगा, मार भी दिया गया, ठीक है, vikas dubey को मार भी दिया गया, मार दिया जाएगा। दूसरा यह है कि यह बेस्ट रहेगा कि महाकाल मंदिर में सरेंडर करो, क्योंकि एक तो भीड़ भाड़ वाला इलाका है, ठीक है, सुबह बहुत भीड़ होती है मंदिर में, सुबह सुबह आरती होती है, सुबह से बढ़िया कुछ है ही नहीं, सरेंडर करो। लेकिन दूसरा तर्क यह दिया जा रहा है, सरेंडर किया का इसने, इसने बोला क्या कि मैं vikas dubey हूं, ऐसा तो है नहीं कि पुलिस के पास चला गया ये, ठीक है, इसने सरेंडर, ये तो पुलिस, ये तो फूल वाले ने इसको पहचान लिया ना। और प्लस यहां पे जब इसको पकड़ा गया तब भी अपनी आइडेंटिटी छुपा रहा था, लेकिन वही ये प्लान भी हो सकता है vikas dubey का।
तो ये भी सवाल उठ रहे हैं। लेकिन दोस्तों अब इन सवालों का कोई फर्क नहीं, कोई इसका कुछ नहीं है, क्योंकि अब इसको मार दिया गया है। अब दोस्तों क्या हुआ कि vikas dubey जब kanpur आ रहा था तो ठीक पहले क्या हुआ कि गाड़ी पलट गई, ठीक है, डेफिनेटली कुछ झड़प हुई होगी, पूरी गाड़ी पलट गई। और गाड़ी पलटी जो vikas dubey भागा फिर पिस्तौल लेके, जिसमें चार पुलिस वाले भी, गाड़ी पलटी, चार पुलिस वाले घायल हुए और इसी में ही vikas dubey का ENCOUNTER कर दिया गया, मार दिया गया vikas dubey को। और जैसे ही मारा उस समय घायल था, इसको हॉस्पिटल लेके आया गया और हॉस्पिटल वालों ने बोला ये तो डेड है, इसको मृत करार घोषित कर दिया और इस अपराधी का अंत यहीं पे हो। ये पूरी कहानी थी vikas dubey के ENCOUNTER की, आप समझ रहे हैं। तो अब बात वही है कि अगर इसको पकड़ा जाता और इसके इससे पूछताछ की जाती तो समझ लीजिए कितने लोगों का नाम सामने आता, ठीक है। कानून का एक प्रोसीजर होता है और अगर उस प्रोसीजर के हिसाब से चलते तो मे भी बहुत लोग, इसको तो सजा मिलती ही मिलती, ठीक है। लेकिन यहां पे काउंटर आर्ग्यूमेंट ये दिया जाता है कि vikas dubey छूट भी सकता था, ठीक है। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि आ, मैं आपको दोनों पक्ष समझा देता हूं। पहला क्या है कि मैं अगेंस्ट में समझा देता हूं, ठीक है। देखिए ENCOUNTER कभी सही इसलिए नहीं होता, फर्जी ENCOUNTER जो होते हैं ये ऐसे तो किसी का भी पकड़ के कर दिया जाएगा, आपका भी पकड़ के ENCOUNTER कर दिया जाए और बोला कि आप बहुत बड़े अपराधी हैं, तब फिर क्या होगा? एक रूल ऑफ लॉ होता है और रूल ऑफ लॉ हमारे हमारा देश जो है वो कानून से चलता है, हमारा डेमोक्रेसी है और उसमें हर किसी को बचाव का मौका मिलना चाहिए, ठीक है, हर किसी को, ठीक है, बताने का मौका मिलना चाहिए। लेकिन ऐसे अपराधी अगर जो होते, इस तरीके के अपराधी, ये अपराधी जो हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, इसका अगर ENCOUNTER हुआ, यहां पे vikas dubey से बहुत कुछ उगलवाया जा सकता था और बहुत सारे नाम सामने आ सकते थे, आप समझ रहे हैं, बहुत लोगों को पकड़वाया जा सकता था। डेफिनेटली ये एट फर्स्ट इंस्टेंट फर्जी तो नहीं लग रहा है, ठीक है, ये तो लग रहा है कि हुआ ही होगा, लेकिन अगर इन केस मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, कि फर्जी ENCOUNTER अगर होता है तो उसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि उसमें पहली बात तो ये कानून के खिलाफ जाता है, ठीक है, हमारा जो कानून है इसको अलाउ नहीं करता। दूसरी चीज दोस्तों, अगर अपराधियों की बात करें, अपराधियों का जो ENCOUNTER होता है उनको पकड़ के इनसे बहुत कुछ उगलवाया जा सकता है। अब फॉर में क्या है, देखो हमारा कानून जो है वो आपको पता ही है कि थोड़ा स्लो है। अब इसमें क्या पता vikas dubey छूट जाता, इतना बड़ा अपराधी, इतना बड़ा, क्योंकि इससे पहले भी ये हुआ है कई बार, ये जेल, और क्या पता जेल में जाके ये ऑपरेट करता, क्योंकि 2018 में जब ये जेल में था वहां से बाकायदा इसने अपने कजन को मारने की प्लानिंग कर ली थी, ठीक है। तो अगर ये भी है कि vikas dubey को अगर यहां पे पकड़ा जाता, पकड़ के यहां पे पुलिस स्टेशन लेके जाते, तो इसके पास इतना सपोर्ट था, क्या पता है छूट जाता, और हो सकता है जो इसके साथ मिले हो ये इसको छुड़वाने की कोशिश करते, ऐसा भी हो सकता है ना। मैंने बताया ना कि पुलिस की और पॉलिटिकल बैकिंग कहीं ना कहीं तो होगी, नेता मिले होते, नेताओं की बैकिंग थी, तो हो सकता है वो भी इसको छुड़वाने की कोशिश करते, समझ रहे हैं। तो ये भी एक वो दिया जा रहा है इन फेवर कि इसका ENCOUNTER क्यों जरूरी था। लेकिन दोस्तों देखिए, फर्जी ENCOUNTER जो होता है उसको कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि ये एक तरीके से हमारे कानून के खिलाफ जाता है, ठीक है, और हम ऐसा देश नहीं है जहां पे फर्जी ENCOUNTER हो, ठीक है। अब आगे देखेंगे दोस्तों क्या होता है। फिलहाल ये बहुत ही क्या कहते हैं हॉट न्यूज है। तो मैं वीडियो बना रहा था कि अरेस्ट कैसे हुआ और अभी खबर आई कि इसको मार दिया गया है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.